उनकी हिंदु मुसल्मान की राजनीति को मैं एक्सपोस कर रहा हूँ हम अब दुकने वाले नहीं है ये जुठे बयानबजी करने वाले लोग आज तक एगमी मुद्दे पर निरनायक नहीं बन पाए है हमने इंदुस्तान को पुकुड़ा में नहीं देखना चाहिए जिन में अपनी पार्टी को समालने का ताकत नहीं है वो देश क्या समालेंगे ऐसे कैसे लोग हैं कि कोई उनकी पार्टी चोरी जावर सोते रहे पांचवे चरण की वोटिंग से ठीक पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एवीपी नियूस को सबसे दमदार इंटर्व्यू दिया है इस इंटर्वे में पीम मोदी ने हर मुद्दे पर खुल कर बात कि खास्तोर पर अभी हो रही हिंदू मसल्मान की राजनीती पर पीम ने विपक्ष को लेकर बहुत बड़ा भयान दिया इसके साथी सबसे बड़ी जीत का दावा भी किया आपको पूरा इंटर्व्यू दिखाएं उससे पहले बड़ी ख़बर बता देते हैं एबी पिरी उस पर बदान मंतरी मोदी का सॉलिड इंटर्व्यू पीम ने कहा कि कुछ लोगों को एक्सपोज कर रहा हूँ धर्म के नाम पर बाटने वाले एक्सपोज हो रहे हैं प्रदान मंतरी ने कहा कि कुछ लोग विक्रित मानसिकता वाले हैं और उन्होंने ये भी कहा कि जिन लोगों की पार्टी रातो रात चोरी हो जाती है उन्हें तो जन्ता उन्हें वोट ना दे यही बेटर है क्योंकि जो पार्टी नहीं चला सकते वो देश क्या चलाएंगे मुंबई की सड़कों में मोधी मोधी हो रहा है और ये क्यों हो रहा है खुद नरेंद्र मोधी जी से पूछते हैं देश के प्रधान मंत्री जो इस समय मुंबई की सड़कों पर चाय हुए है सर सबके दिमाग में एक ही बात दस साल की सासन सत्ता के बाद भी आपके पॉप्ल अच्छी तरह जानती है, अच्छा क्या है, भुरा क्या है, क्योंकि भारत के नागरिकों के रगों में लोकतंत्र है, वे बोलते कम है, लेकिन सही की परख उनको होती है, और उनका ये सामर्त है, कि वे चीजों को पहचान करके निरने करते हैं, और मेरे लिए प्रसनता का विशय है, कि मेरा पुरा जीवन देशवास्चियों के लिए समर्पीता है, और जब उनका इतना प्यार मिलता है, तो मेरी काम करनी के उर्जा बढ़ जाती है, मैं आपका भारी हूँ, क्योंकि आपकी चैनल में आपके अपने सोर्स होंगे, आपके पास जानकारिया होगी, आप एनालीसिस करते होंगे, और जैसा आपका एनालीसिस है, वैसा ही देश का एनालीसिस है, कि दस साल का कारकाल पूरे विश्व में भारत की साग बढ़ाई है दस साल का कारकाल 2014 में जो देश निराचाई की गर्थ में डुबा हुआ था अध्य देश आत्मविश्वा से भरा हुआ है और हर देश वासी को लगता है कि हम अब तुकने वाले नहीं है हम तीन नंबर की एकोनोमी बन करके रहेंगे यह विश्वास है 2047 तक विक्सित भारत बन के रहेगा यह सामान्य मानवी का विश्वास है कोई कल्पना कर सकता है इंदुतान के साथ भी आठीकर जागे बच्चे को मालूम है G20 क्या होता है मतलब भारत का नागरी उस रूप में तयार हो चुका है मतलब जी 2014 के बाद हमने देगा कि धार्मिक और अध्यात्मिक पुनुरुथान हुआ चाहे वो राम मंदी का निर्माड हो चाहे कासी विश्वनात कॉरिडोर का निर्माड हो लगातार धार्मिक पुनुरुथान की वज़ा ही मानते हैं कि लगातार विपक्ष आप पर सीधे और व्यक्तिकत हमले कर रहा है मैं एक राजनीतिक व्यक्ति हूँ और मैं नहीं मानता हम कोई पुलिटिकल वर्कर अध्यात्मिक पुनुरुथान कर सकता है वो तो हमारे हजारों साल की रुश्यों मुन्यों की तपसरिया है उसी पर वो है और अभीरत चलता रहा है बिच में कैसा कालखंड आया कि कुछ विकूत मान सिकता हमारे लोगों ने उस पर परदा डाल दिया मैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उस परदे को हटा रहा हूँ ताकि लोग अपने सामरते को अपनी विरासत को अच्छे धंग से जबदे दूसरा एक सो चालिस करों का देश आप किसी को मुझहरे के मिन में इच्छा रहती है कि मुझे एक बार मा को गंगास्तान कराना है एक बार चार धाम यात्रा कराना है अगर मैं अध्यात में छोड़ दूँ मैं और को विशार दूँ प्योरली मैं कॉमर्चियल टम्स में सोच हूँ एक सो चालिस करोड यात्रियों का बिजनेस पढ़ाए मेरे देश में अब मुझे कोई बताए क्या मेरे देश वासियों को जहां वो जाए वहाँ अच्छा ट्वाइलेट मिलना चाहिक नहीं मिलना चाहिए वहाँ इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलनी चाहिक नहीं मिलनी चाहिए रहने के लिए अच्छी जगा मिलनी चाहिक नहीं मिलनी चाहिए ट्रांस्पोर्टेसिंग के लिए अच्छी कनेक्टिविटी मिलनी चेक नहीं मिलती है इस सरकार के काम है जो काम देश आजाद होने के तुरंट बात करना चेहे था वो नहीं किया मैं सिर्फ कासी का बताओ करीब पांच करोर लोग वहाँ पिटले के दिनमा पांच करोर लोग आया मैं पूरी काशी की एकोनोमी बदल जई आज अयोद्या मैं अयोद्या की एकोनोमी बदल रही है बद्रिनात के दाननार उत्तरा खंट वो तो यात्रियों के आधार पर उसका एकोनोमी थी अज पूरी एकोनोमी में जान पर गया तो इसको उस अर्जमें भी देखना चाहिए संकीरों के बीच में जो भ्रहम पहलाया जा रहा है जो बाते कही जा रही है कि अगर इनकी तीसरी बार सरकार आ गई तो समिधान खतम कर देंगे जो लोगों को आरक्षण मिल रहा है वो खतम कर देंगे उसको कैसे देखते हैं मैं 23 साल से Head of the Government हूँ ये जुठे बयान भाजी करने वाले लोग आज तक एक भी मुद्दे पर निरनायक नहीं बन पाए है नहीं कौड से जज्जमेंट ले पाए उनकी हिंदु मुसल्मान की राजनीती को मैं एक्स्पोस कर रहा हूँ उनकी वोडवेंग की राजनीती को मैं खुलकर करता हूँ मैं मानता हूँ हमने हिंदुस्तान को टुकड़ो में हिंदुस्तान एक है उसी रुप में देखना चाहिए और उसी रुप में हमने आगे बढ़ना चाहिए पहली बात है, इन नकली सीवसेना है, इन नकली एनसीपी है, सीवसेना एनसीपी दोनों आज एनसीपी दोनों आज एन्डिये के गड़बंदन के हिस्से हैं, दूसरी बात है, कि ऐसे कैसे लोग हैं, कि कोई उनकी पार्टी चोरी जाओ और सोते रहें, तो ऐसे लोगों को देख वोट नहीं देना चाहिए, जिन में अपनी पार्टी को समालने का ताकत नहीं है, वो देश क्या समालेंगे, कोई आकर कि उनकी पार्टी चोर रोते रहते ह कि आपको लगता है कि महराष्ट हो चाहे वो बिहार हो या जहां पर बारतिय जनता पार्टी को और एंडी एलाइस को देश की जनता ने 400 पार कराने का फैसला कर लिया है हिंदुस्तान में मैं जहां जहां गया हूँ बच्चा बच्चा 400 पार के मुड में है और इसलिए मुझे इसके लिए दिमाग खपाने की ज़रूत नहीं है चार जुन को आप भी उस उत्सव और मांग में जुड जाएंगे जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे